गुरूर ब्रम्हा, गुरूर विष्णू, गुरूर देवो, महेश्वरा, गुरूर साक्षाथ, परब्रम्हा, तसमेश्री, गुरूवे नम्हा दौर बदल रहा है, जमाना बदल रहा है, कुछ मुश्किले जरूर हमारे सामने है, जब मैं एजूकेशन फिल्ट के बात करना हूँ, तो वहाँ पर विक्री चैलेंजिस हैं, लेकिन इन चैलेंजिस के साथ में, शिक्षक वर्ग, विद्यार्थों के साथ में, किस तरह से समन मैं साथ कर एक परिक्रमा कर रहा है, आगे जाने की कोशिश कर रहा है, ये बात, हम शिक्षकरोंद से ही जाने, तो कितनी बहितरस्तिती होगी, ऐसे ही शिक्षक बात पर बात करने के लिए, आज हमारे स्टूडियो में मौझूद है, बंडेवास शिगजान इंटूशन क्ल से, उन्हें के साथ में आज हमारे इस चर्चा में शामिल हो रही है, डॉक्टर विशाखा जाजुलवार, आप डॉक्टर भी है और साथ में डारेक्टर और आप पढ़ाती भी है, बंडेवास शिगजान इंटूशन क्लासेस में, चली मैं आपको सीधा एक सवाल पूछता था, वह ऐसा होता था कि सारे बच्चे क्लास्रूम में आते थे, बच्चे बैठे रहते थे और बहुत एक एंवर्मेंट बहुत प्यारा सा हुआ करता था, जिसमें किया था कि बच्चे जो है एक इंटरेक्शन टीचर के साथ उनका बहुत प्रोपर वे में चलता था, एक फिजिकल कॉंटेक्ट होता था, बहुत बढ़िया कॉंटेक्ट होता था, बच्चा बहुत खुल के अच्छे से करता था, बट कोविड-19 के वज़े से, ये COVID-19 नियू के वज़े से कुछ ऐसा हो गया, कि आज बच्चा हमारे साथ उस तरीके से इंटरेक्ट नहीं कर पा र है और इंटरेक्शन का पार्ट है वो हम लोग करते जा रहे हैं, जी, डॉक्टर सहिवा, मैं आपसे भी पूछना चाहूंगा, आप एक डॉक्टर भी हैं, उसके साथ में एक अटेच्मेंट आपका अटेशन क्लास के प्रती रहा है, तो एक साइकोमेट्रिक लेवल पर के तरफ भी ध्यान जाता है कि नहीं, आज ये बच्चा भले ही क्लास में बैठा है, लेकिन इसे कुछ ने कुछ तकलीफ है, लेकिन यहां पर ऐसा हो रहा है कि बच्चे हमारे सामने ही नहीं है, तो वो बात को तो हम बहुत जादा मिस कर रहे हैं कि कब हमें क्लास्रों आपके पास में जब पैरेंट्स आते हैं और कहते हैं कि हमें हमारे बच्चे को पढ़ाना है तो उनकी क्या आज के परिप्रिक्ष में उनके क्या डिमांड्स रहती है, सबसे पहला क्वेश्चन तो यह होता है कि मैडम क्लास्रूं टीचिंग कम मिलेगा ऑनलाइन से पढ़ा से नहीं से टीज जब आए कि हमेरा नहीं से पढ़ाहिए है तो सक Moderator को अर। रहो बहुत पढ़ा कि हमेरा है भी क्या पड़ी नहीं रहा है वो ईविए बच्चे क्या करता है एट फून्स लगा देते हैं मूबील जे में रख देंगे एक कुछ पैरंटस के हमें ऐसे भी कॉम्रेटी हमें लगा देता है और अपने कुछ अलग काम करते बैठता है कोई प्रेस करते रहेगा कोई कुछ करते इस से बचने के लिए कही ना कही हम मैं गवन्मेंटल इतने तही दिल से कह रहा când गवन्मेंट से रिक्वेस्ट कर रहू कि कही ना कही कुछыми रिस्टिक्शन क्या जैसे कि मैडम ने कहा उस हिसाब से आप please allow कीजिए कि classroom teaching हमें करने दीजिए चुकि आज ये दिक्कत अगर ऐसी बढ़ते जाएगी तो बहुत problem हो जाएगी education को एक दम उन्होंने casual approach के साथ लेना शुरू कर दिया बच्चों ने तो सही में ये मेरे दिल से request है कि आप बिलकुल ये चीजों के ऊपर ध्यान दीजिए आपने वैसे भी हमने बहुत सारी चीजे ओपन कर ली है सारी चीजे आज मार्केट में सब शुरू हो चुका है तो प्लीज स्कूल्स और इंस्टिट्यूट्स इसे भी एक परवांगी दे आप अप अलग तरह का वहारे, एक अलग तरह के संसकार आपको विद्यार्थेयों को देने की फोशिशन सार क्या होता है कि आजकल जो बच्चे है आजकल बर्गर और पीजा का दमाना आगे है तो इस डिवरेशन में क्या हो रहा है कि पैरेंट्स की जो एक रिस्पेक्ट ह चाहिए, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, मैं गिने चुने बच्चों की बात करो, बट वो बच्चे भी उतना नहीं कर पा रहे हैं, जो वो पहले किया करते थे, आजकल पैरेंट्स के पैर छूना, ठीक है, वो बहुत अपने संसकार में बहुत जरूरी चीज है, तो वो नहीं कर बच्चे भी रहेगी, जिससे वो पढ़ सकेगा, अच्छे से पढ़ सकेगा, तो ये छोटी-छोटी चीज़े बहुत इंपोर्टेंट है, आज अगर आप देखे न, अगर आप एखादी मूवी देख रहे खादा, बच्चे कोई मूवी देखता है, और उतने में अगर मम अगर मममी की बात करें, यह बच्चा फूल से आता है, और इसको घर भूक लगी है, और बूक लगी है, और करेली की सबजी अगर उसे मिली, तो वह उसमें भी चिड़ता है, कि ममी करेली की सबजी दे रहे, मैं खाना नी खाँआँगा, बट वो मिचारी ममी, हमारे लिए, वो करेली कि सबजी है, बच्चे को पसंद नहीं करके क्या करेंगे, अच्छी सबजी बनेंगे, और दूसरी सबजी सबजी बना के उसे खिलाते हैं, तो मम्मी का जो प्रती है, मम्मी का जो प्यार है उनके प्रती वो मतलब uncountable है, बट बच्चों ने भी वही दिखाना चाहि करें, रोज आना उनके पैर छुआ करें, जिससे आपको पॉजिटिव वाइबरेशन मिलेगा, तो यह एक बंडेवार्शी गजाने टूशन क्लासेस जो हमारे क्लासेस है, इनका ही एक ऐसा यूनिक नैस है जो वैल्यूस के उपर संस्कार के उपर बहुत जादा फोकस करता है अपर फिर टीचिंग, टीचिंग तो ओविएसली करना ही है बड़ इसके भी अलावा आपको इस सारी चीज़ों पर ध्यान देना है यही सवाल विशेख आपसे पूछना चाहाँ क्योंकि आप घर में एक माह है और टूशन क्लासेस में भी आपको एक माह का रोल अदा कर विष्वाइन के रोल आपको इशेख आपसेख लाखे पर रिश्गना एक एक जिम्मे다रिया है यह तीनों जिम्माजा निपार का आर अपको अर माह का कर न्यों पढ़ अउन जो बच्छो के अप पिता है उनका भी बच्छों कि अपर विश्वास हो तो उनकी भी नाता कही आप पाना पड़ते हैं विश्वार जगने के लिए उनकार किसा दो कितना है आप कितना चाहले चाहले है एर बाटेशा को चाहले हैं? उनको एक तो पैक्स तो रहती है लेकिन उनका जो बाल पतने का जो प्रॉब्लम है छोटे-चोटे बच्छों के बाल सफेद होते है तो बच्चों को पता भी है कि मैडम की प्रैक्टिस भी है तो साथ-साथ वो मुझे ऐसे ही पूछते भी है कि मैडम क्या करना चाहिए फिर स जरूर यह कि आपके डायेट में फाइबर होना चाहिए और बच्चों को डायेक्ली तो यह नहीं बोल सकते कि आप लोग फास-फूड मत खाईए लेकिन फास-फूड के साथ साथ होड़ा है तो बिल्कुल नहीं तो थोड़ा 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 एंट लिए उनको थोड़ पर पीरेड होता है उसमें तो बच्चों का यह रहता है कि यह पीरेड भी पंद्रावी समेट के बाद कब खतम होगा तो वह बट नेच्रल है बच्चे जब साथ बजे से आते है और यह सिफ पानी पी कर आते है कोई-बच्चे जबरदस्ति मम भी दूद दे देगी तो मैं सुबत पन केरी कर दे माजा बैग मदे नहीं ही अस्तर दे कती पन असव अवटला एनरजी लेवल कमी थोड़ा फुटानिक होन एक गलास पानी पे अगदम चान फीलिंग यह ते बिलकुर मुझे तो रग रहा है कि मैं तो स्टुड़न पन के आपके अपके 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 बाकी तो एने बच्चे फिर वो बिस्केट और इस अब चीजों के ऊपर बच्चों का बहुत ज्यादा कॉंसेंट्रेशन है लेकिन कुछ बच्चे फॉलो करते हैं वो तो रहेगा ही अब्यसली कि कुछ सुनेंगे कुछ नहीं सुनेंगे लेकिन काफी बच्चों को नहीं सुने ही अब्यसल्ग टेहरा है बच्चों के स्थिफिट मेरेख सुने काफीज़गा घगा बच्चों के बच्चों को जितना आप प्यार से अपने बन से हंडल करोगे उतना हुत ऑन उतना उतना हुंत चाल्ग, तो इन चैलेंगे वह तो नहीं लिए टोड़ीने ला जर ख्रीक जाले न तर थे आयकत अस नहीं। ज़सा आपन दोन मुला है एक बद्माष्छा है एक थोड़ा शांत यह जिद्धिय अहे। मुझे माला जुड़े मुला है तो तह चाम जो आए तो थोड़ा इनोसेंट है। अपनी क्लास घर शुरो हो जाती है। शीवम कासा है तेचे सु बज सकती जालत नहीं तर तेला मग थोड़ा प्रेमानी के इतला तर तो अश्य मुलाना मझे प्रत्य क्लास मदे एक दोन मुला तर अश्य अस्ता तस कि तेनना खुपस प्रेमानी हैंडल कराव लगते अश्य माख्चा बैच मदें गाच्माद क्लास मदें 10th क्लास मुला असा होता कि संगायला नहीं थाउपन लिए जाए था नम बता जो रहने से कि तो तेला क्र्रा क्ईची सवय होती यह माला भाहरूं माइफ पल्ण अन्डर नंदर प्र्ण यह जरूए है यह चर्चा तरुधे ये लो हमाझाया अंतर मीकादिस तेला खार्च में टार्च आकली पहर्ला नहीं कि वाजनजे आ प्रैम हैंडल तरुमकसर गीचे लादे अकु पर थाखामा इंडेल सेीधे खुछ जा ले ले हैं आजे ऐतार मसा हांने तेल्ची तोफ्षी जा अल मेरा मितलब हमारे इदार बंडेवर शीगर जान दिवूशन क्लासे में ऐसा है कि जितना हम प्यार से उनके साथ इंटरैक करेंगे, टच में रहेंगे, बच्चा उतना उसको अच्छा समझता है, होता क्या है, कि सिर्फ मेरे पापा, कूरम सर, उनमें वाभी बड़े है, उनक इसा भी माहूल होना चाहिए, कि किसी से बढ़ से ना, वो पताने उनके चेहरे में छड़ी होती है, तो जितना आप बच्चों के साथ प्यार से रहोंगे, उतना बच्चा सूनता है, क्या होता है, कि हर एक बच्चे का कमजोरी, तेखो, पैरेंट्स की क्या थिंकिंग है, क कि मेरे बच्चे को 90% and above चाहिए, यह बहुत गलत सोच है साथ, मैं किसी पैरेंट्स को दोश नी दना चाहतू, मैं बताना चाहतू कि अगर आपका बच्चा 50% स्कोर करता है, बच्पन से लेके तो 9 स्टेंडर तक, और आप एकदम टेंथ में यह अपेक्षा रखते हो, कि म 20-80% पहुते हैं, मतलब उसने अचीफ किया, मतलब उसने इंक्रिमेंट किया, तो यह बहुत ज़रूरी है, और वो तभी करता है, जब उस बच्चे के साथ हम लोग बड़े नॉर्मली हैंडल करता है, कभी-कभी हम लोग क्लास में भी मस्ती कर लेते हैं, किसी स्टूद्स क बोल देते हैं, आजाओ, स्टेज पर आजाओ, आप क्या टेलेंट है बताओ, आप डान्स कर के बताओ, आप गाना गा के बताओ, मतलब क्लास्रूम टीचिंग के अलावा यह छोटी-छोटी चीज़ अगर आप जब करते हो, तो बच्चा बहुत खूश हो जाता है, उसे ए मेरा यही सजेशन है, कि हमारे साथ आप भी गवर्मेंट से रिक्वेस्ट करें, कि विधिन सम लिमिटेशन, कुछ लिमिटेशन के साथ, 100% सभी को अपने बच्चों की याने केर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम कहीं बाहर जा रहे, प्रोग्राम में जा रहे, तो बच्चों क को नहीं लेकर जा रहे, आज बच्चे बहुत कामों के लिए घर के बाहर जा रहे हैं, लेकिन पढ़ाई के लिए ही सिर्फ नहीं जा रहे है, बराबर हमने ऐसा भी देखा है कि बच्चे भी घर बेटे बेटे बोर हो गया, और 8th क्लास के बिलो के बच्चों के लिए रिस् चीज की हैबिट होती है, यानि मेरी आई है एक मैडम है जो MSC फिजिक से और वो हैदराबाद से ओनलाइन कोर्स कर रहे है, लेकिन उनके मूझ से मैंने कभी यह नहीं सुना की मैडम नहीं नहीं जंब रहे है, शीस कमफरटेबल, भली हो हैदराबाद का कोर्स यहां से कर र तो वो बच्चों का फ्यूचर बहुत ज्यादा हैंपर हो रहा है, इसलिए कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ, 100% तो पॉसिबल नहीं है, यानि जिस तरीके का क्लास्रून टीचिंग विफोर COVID-19 था, वो अभी पॉसिबल नहीं है, लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ, अ अगर हमारे पास होगा, क्योंकि COVID-19 में oxygen percentage maintain करना ही बहुत जरूरी है, जो भी जहां पर भी quarantine center है, वहां पर वो पॉसिबल से oxygen percentage ही maintain किया जाता है, तो वो सब यानि उतनी सब precaution के साथ, हमें अगर लेने की permission दी जाएंगी, तो it will be a good thanks, या मेरे लिए तो शब्द नहीं होग क्योंकि इस चीच के लिए हम तरस गया है, यह जैसे बच्चे ऑनलाइन टीचिंग से तरस गया है, वैसे हम खुद भी classroom के लिए बहुत ज्यादा excited है कि कब बच्चे हमें दिखेंगे और कब हम उन्हें classroom में पढ़ाएंगे, बिल्कुल, जी, बिल्कुल, और पूरा मसर कि अधर है कि खुद को बहुत डिप्रेस समझने लग रहा है, वो खुद को बहुत उसमें खाते जा रहा है, जैसे आप अभी थ्री मेंस जैसा आमारा लॉक्डाउन था, उसमें इवन पैरेंट्स को भी इतना दीमा खराब हो बहुत बढ़ बढ़ था कि क्या करें, क्या न दीखेगा, जहाँ बहुत ज़्यादा गलत कर रहा है, वहाँ बोलना अपना काम है, बिल्कुल बोलना चाहिए, बट हर चोटी-चोटी चीज के लिए बहुत सारे पैरेंट्स होते हैं, अपने सपने क्लियर नहीं होते हैं करके बच्चों पे डालता है, तो उसके वज़े स अपने बच्चे को दोस बना लिया ना, फ्रेंड बना लिया ना, वो बच्चा आपको छोड़के, मतलब आपसे कुछ छुपाएगा ही ने, वो आपके साथ सारी चीज़े बताएगा ही बताएगा, होता क्या है कि आजकल बच्चे बहुत छुपाना शुरू कर देते हैं, आपसे discuss भी नहीं करता है, तो यह discussion होना जरूरी है, parents और student का, तो जब क्या होगा, आपका यह सारी चीज़ एकदम खूल जाएगा बच्चा, parents एकदम friendly हो जाएगा तो वो automatically पड़ेगा भी, घर का वातावरन अच्छा रहेगा, tension वाला नहीं रहेगा और वो खुद को depressed भी फिलने करेगा, तो यही मेरी parents से एक request है कि वो करेगा, बहुत खूब सूरत तरीके से सर, आप दोने ने अपनी बात रखे है, हम दर्शकों से भी कहना चाहेंगे कि मा के बाद में हमारे बच्चों का सबसे अच्छा जो गुरु होता है, वो शिक्षक गुरुन्दे होता है आज कोरुना के परिप्रेक्षे में जहां हम जूज रहें, लेकिन वहां कही ना कहीं भारत का उज्वर भविश्य तो बना नहीं है, नाकूर का उज्वर भविश्य तो बना नहीं है, हमारे बच्चों का उज्वर भविश्य तो बना नहीं है, बंडेवार शिकर जान सामय में बच्चों का उशिक्षक वरक जो फिजिकल अटेश्मेंट है जो एक क्लास्रूम टीचिंग जो है वो जल से जल शुरू हो इसे शुख कामना के साथ आज इस चर्चापको मैं यही विराम देता हूं आप दोनों का बहुत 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 थंद्द्द्द्द्द्द् जन्स्साह्ट ऄपद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्ट्ट्रू आपक लिःाम